हाई गाईज, वेलकम बैक टो दि डॉम प्रैक्टिकल सीरीज, तो चलिए इंप्लेमेंट करते हैं अगली एक एक्साइटिंग लोजिकल वारी कोश्टीन, तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मेरे पास कुछ इंपूट का एक टेग है, एन देन पी नाम का एक टेग है, तो यहाँ पर कोश्टीन देखते हैं, कोश्टीन पर क्या डिफाइन है, राइट आ स्क्रिप्ट विच कीप्स चेकिंग दी पासवर्ड बिंग एंटर, ठीक है एक इंपूट है, जह आपको अगर आपकी कैप्स ओन है, मतलब आपको टाइप नहीं कर सकते हैं, अगर आपकी कैप्स ओन है, तो यह कुश्टीन को हम डिरेक्ली इधर समझते हैं, तो दैसे कि आपके पास यह पास यह पासवर्ड का एंटर करने का एक जगा है, ठीक है, तो फिर यहाँ पे, अगर मैं कुछ भी टाइप करता हूँ, तो टाइप नहीं हो रही है, देखते हैं, पहले अगर मैं कैप्स लॉक, तो पहली कंडिशन क्याती, अगर आपकी कैप्स लॉक अन है, तो फिर यह डिटक्ट कर देगा कि आपकी कैप्स लॉक अन है, तो आपको क्या बड़ेख तो मैं कर देते हूं मेरा Caps on off कर देता हूं तो Caps Lock off किया तो आप देख सकते हो जब मैं कुछ कलिक करने जाता हूं टाइप करने जाता हूं मेरा Caps का सिंबल जो है चला गया ठीक है तो फिर Caps का problem तो हट गया है चीज अगर में कुछ टाइफ करता हूँ तो टाइफ करते आपको पता है कि आप जो अपनी वर्च जो लिखेंगे वह कैस में आगे जो भी लेटर सागा shift pressed है, तो वो caps में आती है, तो यहाँ पर देखिए, shift pressed है, तो यहाँ पर सारे words, यहाँ पर click करके, सारे words जो आएंगे, वो caps मारे, क्योंकि मेरे shift जो है, अभी pressed है, fine, तो आपने question defined कर लिया, basically आपकी password को जो है, वो caps में लिखना है, उसे caps में लिखना है, तो कैसे आप लिखोगे, आपकी caps lock on, off होनी चाहिए, also अगर आपकी shift on है, तभी आप type कर सकते हो, right, तो इसको देख लिया, अभी हम कुछे करके देखते हैं, फिर तो पहले चीज़ मुझे क्या चाहिए, मुझे पहले select करने पड़ीगी, अपने password आले container को, and also इस p वाले element को, तो मैं पहले वो चीज़ कर लेता हूँ, उसके बाद discuss कर लेंगे, next procedure क्या ही रहेगा, input element को लिया, document.query selector को ले लेता हूँ, and then इसके अंदर बेज देता हूँ, अपना input वाला tag select करता हूँ, तो input वाला tag यहां पर select हूच चगा है, next चीज़ क्या होगा, next होगा मेरा p वाला element, तो p वाले element को भी यहां पर select कर देते हैं, यह लिखा, p element आया, and then document.query selector किया, document.query selector किसके उपर लिखा, same, वो tag से through ही, मैं इसे access कर लूँगा, fine, यहां पर मेरे पास access आ चुका है, अभी मुझे क्या event प्रेस कर, क्या event trigger करना है, जैसे कि event आपको पता है कि आप password टाइप करोगी, तो आपको type मतलब आपको keyboard वाली event का use करना पड़ेगा, तो मैं उससाब से अपनी action को perform कर लेना, fine, तो यहां पर हम अपना जो checking वाला काम है, वो यहां पर करेंगे, उससे पहले हमने कहा था, हमें shift key की जो on off mode है, उससे detect करना है, उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहां पर लिख लेता हूँ, let shift key, let shift key जो है, वो by default क्या रहेगी, by default यहां पर shift key को declare कर देते हैं, यहां पर shift key को मैंने सिप declare किया, अभी मैं क्या चाहता हूँ, कि जब भी यहां पर मेरे document के उपर एक listener लगा देता हूँ, document, document dot, document dot, आजाओ, document element के उपर लगा देते हैं, that is our HTML element, यह भी try कर लेते हैं, add event listener किया, इसके उपर भी same key down का, अगर key down है, तो यहां पर कुछ काम करो, क्या काम करो, यहां पर मुझे shift वाली toggling करनी है, यहां पर shift वाली key को on or off में, that is, मेरी shift की pressed है, या नहीं detect करने के लिए, मैं इस चीज को use करूँगा, तो यहां पर एक तो key down है, तो मुझे यहां पर let key अगर लिखूँगा, तो मुझे क्या मिलेगा, e dot key करूँगा, तो मुझे जो भी key परस हुआ है, वो वाली key यहां पर इस key में access हो जाएगी, fine, मेरे पास अभी key आ चुकी, मुझे अभी देखना है, if मेरी जो key है, यहां पर लिख देता हूँ, my key, my key अगर लिखता हूँ, तो आपको difference समझ में आ जाएगा, वरना confusion नहीं चाहिए, my key यहां पर लिख देता हूँ, my key is equal to, क्या वो shift key के बड़ाबर है, that is, यहां पर अगर मैं shift लिखता हूँ, तब उस case में मुझे क्या करना चाहिए, मुझे यहां पर लिखना चाहिए, कि भाई, मेरे shift key मतलब pressed है, तो इसे कर दो true, इस property को लिख दो true, fine, and similarly एक और चीज़, अगर तुम shift से key up कर देते हो, that is, इस time तक आपने key down किया रखा था, तो मैं shift key को true करके रख दूँगा, अगर आप key up करते हो, तब मैंचे वापस एक deduction लगाना पड़ेगा, क्या, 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 वो key मेरा shift key था, अगर वो मेरा shift key था, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे उसे करना पड़ेगा, false, क्यूंकि आपने उस key को हटा दिया, तो फिर मैं उसे कर दूँगा, false, तो इस हिसाब से हम detect करेंगे, कि हमारा shift key on mode में है, off mode में, तो shift key का detection हो गया, इस तरह से, fine, तो simply key down and key up से हमने shift key को detect कर लिया, next चीज़ हमें detect करना फोरी अलग तरीका है, क्या करते हैं, यहाँ पर, मैं open करता हूँ, अपनी chrome को ले आते हैं, and then, इस जगह पर, यहाँ पर मेरी chrome आ गई, इसमें basically simply type करेंगे, detect caps lock, detect caps lock, javascript, detect caps lock, javascript event, how to detect caps lock आ गया, यहाँ पर देखते हैं, detect करने के लिए, आप यहाँ कर सकते हो, यहाँ पर, एक event listener लगाया, key up का, and then, यहाँ पर, event.get modify state, caps lock करके, कुछ है, same pattern, हम simple सा, यही implementation उटाएंगे, easy को लिख देंगे, यहाँ पर, आए हम, and then, condition में, check करेंगे, पहले, e.get modify, तो e.get modify state करके कुछ होता है, कि उस key का, जो caps lock, जो पी, यहाँ पर लिखूंगा, get modify state of किसका, मुझे चाहिए, caps lock का, यहाँ पर लिखा, caps lock, तो इसके अंदर, मुझे जो state है, मिल जाएगा, अपने caps lock का, अगर, यहाँ पर if करता हूँ, कि अगर, मेरा caps lock on है, तो मु कि मेरा caps on है, करके display करा दू, वो का है, वो text लिखा है, अपने pe वाले tag में, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, अगर, मेरा caps lock on है, तो मैं लिखता हूँ, pe.style वाला object है, जिसके तो आप CSS handle कर सकते हो, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, display, display की property इसको कर देता हूँ, block, की display वाली property कर देता हूँ, block, and then, अगर मैं उपर देखता हूँ, कि आपको, आप देख सकते हूँ, कि जो p वाली element है, by default उसकी none है, तो यहाँ पर ब्लॉक कर दूँगा, तो display हो जाएगा, अगर मेरी caps lock off है, तो कोई दिक्कत नहीं, उसको hide कर दो, म अपने live server में, and then, यहाँ पर आया मेरा live server, अभी अगर इस जगह पर मैं click करता हूँ, अपनी caps lock on किया, तो आप, अगर मैं कुछ type करता हूँ, तो अभी भी मेरा caps lock आया नहीं, display क्यों नहीं आया, एक बार inspect करके देख लेते हैं, अच्छा, हाँ, यहाँ पर p नहीं, यहाँ पर p element आयेगा, यहाँ पर p element, similarly, नीचे भी इस जगह पर p element आयेगा, अभी करके देखते हैं, तो यह selector को बदला है, यहाँ पर on किया, तो आप देख सकते हूँ, यहाँ पर caps on आ चुका है, तो अभी मैं कुछ type करके देखते हूँ, अभी भी type हो रहा है, तो हमें इस पर prevent default, अगर आपको caps on है, यहाँ पर मैं इस statement को लिखता हूँ, इस statement का meaning है, prevent default क्या है, prevent default करेगा, यहाँ पर जिस भी element पर listener लगा है, उस element की default activity है, उसे prevent करना, ठीक है, तो जान लिया, prevent default, कुछ prevent default वाले काम को रोकता है, बात करते हैं, default काम है क्या, जैसे कि यहाँ पर input वाली element है, input का basic काम क्या है, input में हम use क्या करते हैं, type करते है, input का काम है, type करना, तो हम उसमें अगर prevent default लगाते हैं, तो उसकी default जो activity है, type वाली, वो type हम नहीं कर पाएंगे, तो prevent default क्या करेगा, इस input वाली जो default activity है, type करने का, उसे prevent कर देगा, आपको type करने से रोक देगा, simple words है अगर कोई एक html का form element जैसे आपको पता है तो उसमें अगर आप submit करते हो कुछ data को तो आप कुछ event लिजन लगाते हो submit करने का form भी special element है आप जब में submit करोगे वो कुछ अपना default काम करेगा backend वगेरा से request वगेरा बात करने के लिए तो उस जगह पर form को submit जैसे आप आप लोग इन करते हो तो लोग इन बटन क्लिक करते हो submit करते हो तो immediately आपके backend के पास जाके आपकी user verification सब करके आपको देख लेता है अगर वहाँ पे आप डाल देते हो prevent default तब क्या होगा आपकी जो backend वाली जो request चेक तरना होता है उसकी default वाली काम है form का default काम है उसे रोग देगा तो basically हर एक element के पास estimate element के पास कुछ default activity है तो इसके through prevent default के through आप उस काम को रोग सकते हो fine तो अब मैं क्या करता हूँ अभी एगर मैं type करके देखता हूँ यहाँ पर आया मेरे element पे यहाँ पे click किया Caps Lock किया on, Caps किया on अभी मैं type करके देखता हूँ तो आप देख सकते हो कोई भी element type नहीं हो रही है मेरे press करने पर भी मतलब मेरा event जो prevent default है वो सही से काम कर रहा है इसका default वाले काम को रोग दिया type करने से इसको रोग दिया अभी अगर मैं by default ऐसे ही pass करता हूँ मैंने shift on नहीं किया तो मेरा shift अभी press नहीं है लेकिन फिर भी type हो रहा है तो मुझे इसके लिए भी check के उपर काम करना पड़े क्या काम करना पड़ेगा यहाँ पर एक statement लिखता हूँ if कि मेरा statement है कि मेरी shift की अगर on में हो तब ही type करने दो अगर off में हो तो क्या कर दो उसे type करने से prevent कर दो तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ shift की यहाँ पर negative डालता हूँ तो क्या होगा even.prevent default हो जाए इसकी meaning क्या है कि आपकी shift की अगर pressed है अगर true है तो of course यह negative के true यह false हो जाएगा तो and then यह statement कभी occur in new यह statement कभी trigger in new होगा अगर आपकी shift की जो है false है मतलब आपने shift की को press नहीं किया तो उस case में क्या होगा यह statement चल जाएगा यह false को true कर देगा negative के true and then आपकी event की जो default का में अपनी input element का उसके event को prevent कर देगा उसके default का में उसे prevent कर देगा तो अभी हम चलते हैं हमारे task के उपर अभी हम perfectly शायद कर चुके हैं तो देखते हैं क्या हमने perfectly किया मैंने किया caps lock on मैं करता हूँ type टाइप नहीं हो रहा है great मैंने किया off मैं अभी type करता हूँ अभी भी type नहीं है मैंने किया shift को press किया अभी कुछ type करता हूँ आप देख सकते हो मेरी जो values हैं वो आ रही है अगर मैं shift को अटाया तो आप दुबारा कुछ type नहीं कर भाग shift को डाला तो ये थी हमारी task simply था बस हमें हमारी caps lock and then shift को detect करने की techniques भी सीख लिए कि भाई किसी चीज को कैसे हम detect करें तो यहाँ पर हमने shift को handle किया उपर हमने caps lock के लिए google करके उसकी modify state वगेड़ा ऐसे कुछ method है उसके दुरू हमने पता लग लिए ऐसे कर दिया and then event.prevent.default का भी जान लिया कि हर एक html element पे कुछ न कुछ default काम होगा तो आप क्या कर सकते हो event.prevent.default से उसकी जए default काम है उसे आप negate कर सकते हो मतलब उसे prevent कर सकते हो होने से execute होने से trigger होने से fine तो इस task में इतना ही hope आपको समझ में आया and इसकी implementation भी समझ में आ गई तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में thank you very much